नमस्कार नापने नमित भार्ण पत्रीकार के बेरिकिंग न्यूज में आपको शौलत है आज बार्ण मंडल के ग्रामीन छेत्र विटकाओं में दिन दहारे कुछ अपराधिक तत्मों के द्वारा गोली चलाएगे कुलमिलातर के आपके हैं तो मामला ये था कि ग्रामीनों के बीच मश्री पकरणी के विवात को लेकर के दो गुडों के बीच में आपसी जरब वी जिसमें एक गुर्प ने दूसरे गुर्प पर गोली चलाएगे गोली चलाने के करब में ग्रामीन जित्तु यादब के भधिजेड धनमजे कुमार को गोली लेगे गंबीर अवस्ता में उन्हें बाहर अनुबंडल अस्पतार इलाज के लिए लाया गया जहां प्राक्मिक उप्चार के बाद उनकी स्थिक गंबीर होने के कारण पटना PMCH अनुबंडल हॉस्पिटिल्स में रेफर किया गया जब घटना की जानकारी पुलीस को मिली तो पुलीस थाना दर्थ संजीत कुमार के उपस्थती में घटना की जानकारी को लेने के लिए गाउन परचे ग्रामिनों के द्वारा उस्तास के पलसरो उन्हें ये पता चला कि दो गुटों के बीच में मस्की पकरने को लेकर के जब आपशी रंजिस हुए उस रंजिस के कारण कुछ आसमाजिक तत्वों ने इस अपराधिक घ्रना को अंजाम दिया पुलीस लगातार तंकी कान में लगी विये तुथा चापे मारी कर अपराधिक तत्वों को पकरने में लगी बढ़ी है परन्तु अभी तक कोई ग्रफतारी नहीं उपाई थाना धत संजीत कुमार लगातार अबराधी तत्मों को पगरने के लिए निरतर प्रयासरत है और उनकी ग्रवतारी मिलते ही आपको शुचना दी जाएगे वहीं पर जब घटना की जानकाई लेने हमारे पत्रकार अंचे वहाँ पर तो ग्रामीं डर के मारे कुछ नहीं बोलना है परंतु उसी क्रम राजत कारी करता तरुन यादर के द्वारा युबाव के लिए एक संदेश दिया गया मैं चाहता हूं की आप ये संदेश उनके जुआन में सुनें हमारे पर सुनकी ओडियो रिकॉर्डिंग है क्योंकि बीडियो रिकॉर्रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई थी अंधर आउने के करता तो आप उंकी ओडियो मतलब आपके कहने के अर्थ है कि या आप जिद्वाद के कहना से हुआ है? हाँ है आप से ही विद्वाद है और इसका पूरा सुचना आप कैसे देना चाहिए? इसका सुचना तो आप पुलिस से देगे यह साइकशना ते अर्थ है विद्वाद के दूधिति अीजे, आप देकि सांप क्या इसमें पुल रवाद चाहिए? आए दिन जो इसस्ति है जो नौजवानों इसससिति है बिदोग्रा लोग जिना चाहते हैं और इस चकर वे लोग गलत गलत उंठा लेते हैं हम तो नोजवानों को संदेश दें किसी बात के लिए युहाई कलत कदमने उठाई लेकिन आज जो देश का हाला आता है पर जारी की जो हाला थे नोजवानों के साथ इसमें लोग कोई उपाई नहीं सुझता है तो अब असे काव सकता कैसे सजी लीड्स को प्राप्त करने के लिए तो असमाजी तत्त्तों के द्वारा और लोगन के मंद्यम से गलत कदम उठादे था जैसे कि मालेवे शुटों के साथ पता चला इक बूली मालते के इसके परच्छ में आप अदलर की क्या कहना चाहेंगे कि क्या यह आप इसी दिवार में जो आप इसी दिवार के कारण से जो मचली पार की काम से कारे से उपर थे या और और भी उस्रा वज़ा भी हो सकता है आप इसका आप मने कई रूप में इसको ले सकते हैं कि प्रीजन हो सकते हैं तो पुलीस तक की कात करेंगे चलिए जाले हो जाले हैं दोस्तों तो आपने खुद सुना है खास किते उनके दौरा यह बताया गया कि आये दें च्रुपी घटनाय को अंजाम दिया जाता है उसके लिए मुख्यत है विरुजगारी जिम्मेबार है तो यदि हम कहें यदि हम माने कि विरुजगारी जिम्मेबार है तो इस विरुजगारी को पैदा करने के लिए हमारी सरकार जिम्मेबार है तो इस अपराथी गटना को अंजाम देने के लिए जितना जिम्मेबार वो अपराथी के और समाधिक तत्थ है उतना ही जिम्मेबार हमारा सरकार भी है कि आए दिन जिस प्रकार से विरुजगारी बढ़ते जा रही है उसी प्रकार से ये आज समातिक तत्नों के द्वारा अपराती घटनाओं के अंजाम को भी बढ़ावा भिया जाता है कि अधा सरकार को चाहिए कि नित प्रति दिन रुजगार के प्रति सचेत होकर के यूबाओं के लिए कुछ न कुछ रुजगार उत्पन करे ताकि इस प्रकार की